हम करने वाले हैं chapter 2 के 2.2 के Examples. ठीक है, Examples बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर हम पहले एग्जाम्पल कर लेते हैं तो हमें चैप्टर को समझने में काफ़ी आसानी होती है। ठीक है, तो जो 2.2 के सारे क्वेश्चंस हैं, अगर आप इनको कर लोगे, Examples कर लोगे पहले, तो जो क्वेश्चन है वो समझना काफ़ी आसान हो जाएगा। और काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम, प्रॉब्लम होती है इस 2.2 के अंदर। तो हेडिंग का नाम है reducing equation to simpler form, यानी कि इक्वेशन को हम पहले सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और उस सिंपलर फॉर्म को कन्वर्ट करने के बाद जैसा हमने 2.1 में सीखा था उस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है हमारे पास ये वाला। तो सिक्सटीन्थ क्वेश्चन में क्या करना है, आपको सॉल्व करना है two x six x plus one upon three plus one is equal to x minus three upon six. तो इसको हमें सॉल्व करना है। ठीक है, तो सॉल्व कैसे कर सकते हैं हम, उस चीज़ को समझेंगे ईजी वे में। तो सबसे आसान तरीका है कि आपको क्या करना है, आपको डिनोमिनेटर से यहाँ से 3 और ये 6 को यहाँ से हटाना है। अब ये कैसे हट सकता है उसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या कर सकते हैं, हमें पता है कि मन में आपको सोचना है, फिर साइड में कहीं आपको एक इसका निकालना है, क्या प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेना है 2 और 3 और 6 का। तो क्या हो जाएगा इसका 2 3 और 6 का प्राइम फैक्टराइजेशन अगर आप निकालोगे तो ये हो जाएगा क्या, थ्री इंटू टू। तो थ्री इंटू टू कितना होता है, 6 होता है। यानी कि जो ये 3 है और ये 6 है, 6 से कट सकता है। कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आसान है, आपको मल्टीप्लाई करना है 6 को बोथ साइड। ठीक है, multiply by 6 on both side, by 6 on both side. ठीक है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको 6 से मल्टीप्लाई करना है, ये हो जाएगा 6 multiply six x plus one upon three, फिर प्लस 1 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये हो जाएगा 6 into one is equal to, यहाँ भी होगा 6 से multiply x minus three upon six. ठीक है, काफ़ी ईजी तरीके से हमने करा। उसके बाद क्या करना है वो देखो। ठीक है, यहाँ पर ये 6 से कट जाएगा। ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, जो 2 बचेगा वो बस मल्टीप्लाई कर देना आपको। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व यहाँ लिख दोगे एक्स, फिर प्लस टू वन ज़ा टू ऐसे लिख दोगे, फिर प्लस सिक्स वन ज़ा सिक्स यहाँ लिख दोगे इज इक्वल टू सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट, क्या हो जाएगा एक्स माइनस थ्री बचेगा अकेला। और अब ये इक्वेशन सिंपल फॉर्म में हो चुकी है जो हमें करना था, जो हमारे इस चैप्टर का, इस 2.2 का मोटिव है। ठीक है, अब इसको सिंपल फॉर्म में आ चुकी है, जैसे हमने 2.1 में सीखा था उस तरीके से सब करना है। अगर 2.1 नहीं देखिए तो वो भी देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में सब मिल जाएगा। ठीक है, क्या करना है आपको, नंबर्स को जो सॉल्व कर सकते हो सॉल्व कर दो। 12 ऐसे ही रहेगा यहाँ पर, फिर 2 और 6 कितना होता है, 8 होता है। ठीक है, यहाँ लिख देंगे is equal to x minus three ऐसे लिख देंगे। अब हमें याद करना है कि जो वेरिएबल्स होते हैं उनको हम कहाँ रखते हैं, लेफ्ट हैंड पे रखते हैं, और जो कांस्टेंट होते हैं उन्हें कहाँ रखते हैं हम लोग, राइट हैंड पे रखते हैं। अब ये वेरिएबल क्या होते हैं, वेरिएबल जैसे कि एक्स होता है, वाई होता है, जेड, इनको बोलते हैं वेरिएबल। कांस्टेंट क्या होते हैं, 1 2 3 जो नंबर्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम, कांस्टेंट बोलते हैं। तो हमें दिख रहा है यहाँ पर कि ये क्या है, वेरिएबल है जो जाएगा आपको कहाँ पर, लेफ्ट हैंड पे, और ये क्या है, कांस्टेंट है जो जाएगा राइट हैंड पे। तो इतना आपको करना है बस। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये ट्वेल्व एक्स अपनी जगह पर रहेगा और एक्स इधर पहुँच क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू माइनस थ्री अपनी जगह पर रहेगा और एट को हम यहाँ भेज देंगे, क्या बन जाएगा, ये माइनस का एट बन जाएगा। इतना आपके समझ में आ गया होगा। उसका क्या करना है आपको, ट्वेल्व में से एक्स जाएगा, ठीक है, ये वन एक्स आप उसको दिखा सकते हैं चाहो तो समझने के लिए। तो ट्वेल्व में से वन गया कितना बचता है, इलेवन एक्स यहाँ बच जाता है, is equal to minus minus क्या होता है, प्लस होता है, तो माइनस थ्री माइनस एट कितना हो जाएगा आपका, माइनस का इलेवन हो जाएगा। ओके, अब उसके बाद देखो जो यहाँ पर x के साथ इलेवन था वो जाएगा इसके डिनोमिनेटर में, माइनस इलेवन अपने पास रहा, अपन में क्या आ गया माइनस इलेवन, इलेवन से कटेगा, इलेवन से इलेवन, इलेवन से इलेवन, तो x is equal to कितना आ गया माइनस का वन। तो इस तरीके से आपने एग्जाम्पल वन को सॉल्व कर दिया है ईजिएस्ट मेथड में, ठीक है। शायद समझ में आया होगा। एक बार फिर से आप इसका आंसर देख लेंगे कि हमने कैसे करा। इस तरीके से हमने सॉल्व करा है। आप चाहो तो उसको नोट कर सकते हैं या फिर आप इसका वीडियो को सेव कर सकते हैं। करते हैं सेवेंटीथ एग्जाम्पल, ठीक है, सेवेंटीथ एग्जाम्पल करेंगे तो उसको देखेंगे हम लोग, वो काफ़ी आसानी से देखेंगे। और ये, ये अगर कर लिया आपने तो पूरा चैप्टर आपको आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो उसको हम देखेंगे। ओके, तो चलो फिर क्या क्वेश्चन है यहाँ पर, ये लिखा है क्वेश्चन, देखो आप क्या है, five x minus two whole two x minus seven is equal to two into three x plus sorry minus one plus seven upon two. अब यहाँ पर भी आपको वही करना है कि आपको बोथ साइड को पहले सेम करना होगा, एक जैसा बनाना होगा। अब क्या करते हैं, हमको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं। कैसे सिंप्लीफाई करते हैं, हम इस तरफ अलग सिंप्लीफाई करेंगे, इस तरफ अलग सिंप्लीफाई करेंगे, जिससे हमारी इक्वेशन थोड़ी सी ईजी होगी। हमें यहाँ पर इतना करना है, हमें उसको सिंपल फॉर्म में रिड्यूस करना है। तो अब इसको थोड़ा यहाँ पर इधर छोड़, इधर ही भूल जाओ, सिर्फ यहीं फोकस करते हैं, ठीक है, इधर ही करेंगे। ओके, तो ये हो जाएगा फाइव एक्स ऐसे ही रहेगा अपनी जगह पर, माइनस ये इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो टू होगा, टू से मल्टीप्लाई कितना आएगा, टू टू ज़ा फोर हो गया, एक्स ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। अब ये जो होगा इससे मल्टीप्लाई होगा सेवन से, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर है, तो टू होगा सेवन से मल्टीप्लाई कितना आएगा, माइनस का फोर्टीन आएगा, सॉरी ओनली फोर्टीन आएगा, और यहाँ माइनस है, यहाँ भी माइनस, माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, ठीक है। उसके बाद अब इसी, अभी हम इसी को कर रहे हैं, ठीक है, इसको हम बाद में करेंगे, इसको हम सॉल्व करते हैं। अब ध्यान दो यहाँ पर ये क्या लिखा है, five x four x, five x minus four x क्या रहेगा, ओनली वन एक्स, वन को शो नहीं करता तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, ओनली एक्स लिखेंगे, ये हो जाएगा प्लस फोर्टीन, ठीक है। अब इतनी पार्ट को हम सिंपल फॉर्म में लेकर आ चुके हैं, ठीक है, इज इक्वल टू लिखते हैं। अब इस पार्ट को सॉल्व करते हैं, ये क्या हो जाएगा आपका, ये अंदर होगा टू मल्टीप्लाई टू थ्री ज़ा सिक्स, फिर ये होगा वन से मल्टीप्लाई टू वन ज़ा two plus seven upon two ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। आपको इसको सॉल्व करना, तो एक्स ऐसे कर दो minus two plus seven upon two as it is हम लिख देंगे। अब देखो हम क्या कर सकते हैं, उसको समझते हैं। दो तीन ऑप्शंस आपके पास हैं, आपको जो बेटर लगे वो कर सकते हैं। हम क्या करते हैं, पहले वेरिएबल और कांस्टेंट को एक तरफ हम ट्रांसफर कर सकते हैं, इतना काम हम कर सकते हैं। तो हमने क्या करना है, सिक्स एक्स को यहाँ भेजना है, तो ये रहेगा x minus six x is equal to, और फोर्टीन जो कि नंबर है इन सबको हम यहाँ भेज देंगे, ये हो जाएगा fourteen minus minus fourteen minus two plus seven upon two हो जाएगा।
एक्स में से सिक्स गया कितना बचता है, ये बचता है आपका minus five x is equal to minus fourteen minus two कितना हो जाएगा, माइनस का sixteen plus seven upon two. समझ में आ रहा होगा। उसके बाद क्या करना है हमें वो देखते हैं, ठीक है। Minus five as it is रहेगा, कुछ नहीं करना है आपको इसका, इज इक्वल टू, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं यहाँ पर, इसको हम इधर क्रॉस करके मल्टीप्लाई करते हैं, ये रहेगा thirty two minus thirty two plus seven upon two. उसके बाद क्या करना है हमें, हमें ये करना है कि माइनस फाइव एक्स ऐसे रख देना है इज इक्वल टू, ये माइनस है ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, थर्टी टू में से गया सेवन कितना बचता है minus twenty five upon two, minus से माइनस यहाँ दो बहुत साइड पे है, कैंसिल कर सकते हैं हम लोग। उसके बाद क्या करना है वो देखो, ये जो फाइव है डिनोमिनेटर में टू के पास क्रॉस करके नीचे पहुंच जाता है, ठीक है, ऊपर का नंबर नीचे चला जाता है, तो ये रहेगा x is equal to twenty five upon two into five. आप फाइव से कैंसिल कर सकते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा twenty five, so answer is five upon two, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, फाइव अपॉन टू, ये आपका फाइनल आंसर हो गया। और इसके अंदर सिर्फ ओनली दो ही एग्जाम्पल थे जो हमने कर दिए हैं, ठीक है। अब ऐसे ही 2.2 के एग्जाम्पल क्वेश्चंस हैं जो कि 10 क्वेश्चन है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो आप इसको समझो पहले, अगर आपको समझ में आ चुका है तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल सब्सक्राइब भी करना, और अगर आपको जल्दी टॉपिक्स चाहिए तो ज़रूर मुझे कमेंट करना, और आपको प्रीवियस वीडियो देखनी है तो आप वहाँ देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.